Hey guys, welcome back to my channel. और आज मैं आप लोगों के साथ ये स्टार्ट मेकर्स के आई मेकअप ब्रशेस का review और demo शेयर करने वाली हूँ। सो I hope आप लोगों के लिए ये वीडियो हेल्पफुल हो और आप लोगों को मेरा ये वीडियो पसंद आए। सो वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ इसको लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिएगा और अगर आप लोग मेरे चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हो तो मेक श्योर आप लोग मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स, ये जो ब्रशेस का सेट है ये मैंने अमेज़ोन से परचेज़ किया था। 399 रुपीज़ इसकी MRP है, जिसमें आपको टोटल 12 ब्रशेस मिल जाएंगे और जो कि सभी के सभी आई मेकअप ब्रशेस हैं। तो ये मुझे इस तरह की पैकिंग में मिले थे ये ब्रश और मैंने अभी तक इनको ट्राई नहीं किया है। इसी वीडियो में मैं इनको ट्राई करने वाली हूँ, इसीलिए मैंने जस्ट अभी अपने आईज़ पे कंसीलर और कॉम्पैक्ट लगाया हुआ है और अपनी आईब्रो सेट की है, because मैं इनका review बताने के इनकी डिटेल बताने के बाद आप लोगों के साथ आई मेकअप भी शेयर करूँगी इन्हीं ब्रशेस के थ्रू। तो चलिए देख लेते हैं कि पहले ब्रशेस जो हैं हमारे पास वो हमें कौन कौन से मिल जाते हैं इस आई मेकअप किट में। तो ये आई मेकअप ब्रशेस जो हैं ये इस तरह की पैकिंग में है, सेपरेटली ये रैप है, सारे ब्रशेस आप देख सकते हो। तो वैसे तो देखने में काफ़ी अच्छे लग रहे हैं बट क्वालिटी कैसी है वो देख के ही पता चलेगा। तो चलिए हम देख लेते हैं कि इन ब्रशेस की जो क्वालिटी है वो कैसी है। तो सबसे पहले मैं आपको यहाँ पे ये तीन ब्रशेस दिखा रही हूँ। ये तीन फ्लफियर ब्रश हैं, आप देख सकते हो। सो ये वाला जो ब्रश है, आप इसकी हेल्प से आप चाहो तो अपनी आईलिड पे कंसीलर अप्लाई कर सकते हो, या फिर आप चाहो तो कॉम्पैक्ट पाउडर भी अप्लाई कर सकते हो, या फिर आप चाहो तो कोई आप अपना आई शेडो जो आपका ट्रांजिशन शेड होता है वो भी आप इससे लगा सकते हो, यूज़ कर सकते हो। तो इसको आप मल्टीपर्पसली आप यूज़ कर सकते हो। उसके बाद ये जो दो फ्लफ़ी ब्रश हैं, ब्लेंडिंग ब्रश हैं, ये भी आप देख सकते हो। तो इनसे भी ब्लेंडिंग जो है वो काफ़ी अच्छी हो जाएगी, आप देख सकते हो। ये थोड़ा सा मुझे फ्लैट में लग रहा है बट जो ब्रिसल्स हैं वो काफ़ी अच्छी क्वालिटी के हैं और ये भी थोड़ा उसी टाइप में है। तो ब्रिसल्स जो है ये काफ़ी अच्छी क्वालिटी के हैं। तो ये ब्लेंडिंग के लिए आप यूज़ कर सकते हो। जब हम अपने आई शेडो ब्लेंड करते हैं अपनी क्रीज लाइन पे जो हमारा ट्रांजिशन शेड होता है उससे आप इसको यूज़ कर सकते हो। तो मुझे लगता है ईजिली अच्छे से ब्लेंड हो जाएगा। तो ये जो है ये फ्लफ़ी ब्रश थे, ब्लेंडिंग ब्रश हैं। उसके बाद मेरे पास अगेन ये स्मॉल फ्लफ़ी ब्रश है। तो ये तीन मेरे पास स्मॉल फ्लफ़ी ब्रश हैं, आप देख सकते हो अलग अलग साइज़ में हैं ये तीनों ब्रश इस तरह से। सो ये वाला जो है मतलब ये लार्ज फ्लफ़ी ब्रश है, इससे आप अपना आई शेडो, मतलब मुझे ऐसा लगता है कि जो आई मेकअप ब्रशेस हैं आपको जो ब्रश जिस आई शेडो को जहाँ पे भी आईज़ में कंफर्टेबल लगता है आप वहाँ पे वो ब्रश यूज़ कर सकते हो। ज़रूरी नहीं है कि ये पर्टिकुलर आप अगर आपका ब्लेंडिंग के लिए है, अगर मान लीजिए पर्टिकुलर आपका क्या बोलते हैं इनर कॉर्नर्स के लिए है तो आप इनर कॉर्नर पे ही यूज़ करो, ऐसा कुछ नहीं है। मतलब मेरे हिसाब से मुझे ऐसा नहीं लगता है, तो मुझे जो कंफर्टेबल लगता है मैं उसमें ब्रशेज़ को यूज़ कर लेती हूँ। तो इसके बाद मैं आपको दिखा दे रही हूँ कि आपको तीन ये इस तरह के ब्लेंडिंग ब्रश मिल जाएंगे, इनसे भी आप ब्लेंडिंग कर सकते हो। तो मैं दिखाऊंगी जो जो मेरे आई मेकअप में यूज़ होंगे ब्रश, वो मैं तीन फ्लैट शेडर ब्रश मिल जाएंगे, जिसमें ये वाला जो ब्रश है ये थोड़ा सा फ्लफ़ी है, बाकी ये दो ब्रश जो है ये फ्लैट हैं। तो ये फ्लैट शेडर ब्रश का यूज़ हम अपनी आई शेडो अप्लाई करने में भी यूज़ कर सकते हैं और अपने कंसीलर को जैसे हम कट क्रीज वगैरह करते हैं तो उसमें भी हम यूज़ कर सकते हैं। तो ये आपको ये तीन ब्रश और मिल जाएंगे जिनकी क्वालिटी जो है वो मुझे काफ़ी अच्छी लगी। मतलब ऐसे ब्रशेस जो है वो छूने में काफ़ी मुझे सॉफ्ट लग रहे हैं। जो पिछले जो ब्रशेस थे उनके ब्रशेस भी काफ़ी ज़्यादा अच्छे थे। तो ये तीन ये ब्रश थे। उसके बाद आपको एक एंगल्ड ब्रश मिल जाएगा जिससे आप चाहो तो अपनी जो आईब्रोज होती हैं उनको फिल कर सकते हो, या फिर नीचे आप लोअर लैश लाइन पे आई शेडो भी लगा सकते हो, या फिर आप चाहो तो कोई अपना जेल आईलाइनर भी एंगल्ड ब्रश के यूज़ से आप लगा सकते हो। उसके बाद आपको ये इस तरह से एक स्मॉल पेंसिल ब्रश मिल जाएगा। सो पेंसिल ब्रश का भी यूज़ हम कई तरीके से कर सकते हैं, इनर कॉर्नर्स को हाईलाइट करने के लिए, ब्राउ बोन को हाईलाइट करने के लिए, लोअर लैशेस पे क्या बोलते हैं आई शेडो लगाने के लिए, या फिर जब हम कोई कट क्रीज मेकअप करते हैं डिफरेंट टाइप का तो उसमें भी हम इसको यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद आपको एक ये आईलाइनर ब्रश मिल जाएगा, बहुत ही पतला सा, इसके बहुत ही थिन ब्रिसल्स हैं। तो ये आप अपना आईलाइनर ड्रॉ करने में इस ब्रश को यूज़ कर सकते हो। तो यहाँ पे आपको टोटल 12 eye makeup brushes मिल जाते हैं जिनको आप डिफरेंट डिफरेंट तरीके से यूज़ कर सकते हो। तो चलिए अब मैं देखती हूँ कि मैं इन आई मेकअप ब्रशेस को कैसे यूज़ करती हूँ। चलिए मेकअप के लिए मैं ये फॉकलियर का Twilight eye shadow palette use कर रही हूँ, जिसमें से कि मैं ये वाला शेड यूज़ करूँगी इस फ्लफ़ी ब्रश की हेल्प से, जो कि मेरा ट्रांजिशन शेड भी होगा। सो इसे मैं अपनी क्रीज लाइन के ऊपर ब्लेंड करूँगी। मैंने बहुत ज़्यादा कलर नहीं लिया है, बहुत हल्का लिया है और मैं लाइटली ही इसको बिल्डअप करूँगी। सो ब्लेंडिंग जो है ये काफ़ी अच्छे से कर रहा है। सो आप देख सकते हो मैंने धीरे धीरे ही कलर को बिल्डअप किया है।
और काफ़ी अच्छे से इसने ब्लेंडिंग की है, कहीं भी हार्श लाइन वगैरह नहीं है। ब्लेंडिंग जो है काफ़ी अच्छे से की है। नेक्स्ट मैं ये वाला शेड यूज़ कर रही हूँ और दूसरा थोड़ा स्मॉल फ्लफ़ी ब्रश है उसकी हेल्प से, और इसे मैंने जो अपना ट्रांजिशन शेड यूज़ किया था उसके जस्ट नीचे क्रीज लाइन पे मैं इसे ब्लेंड करूँगी। सो ये काफ़ी अच्छे से कलर को डिपॉजिट कर रहा है और साथ ही साथ में ब्लेंड भी काफ़ी अच्छे से कर रहा है, आप देख सकते हो। सी नेक्स्ट मैं यहाँ पे ये डार्क ग्रे शेड यूज़ कर रही हूँ और इससे मैं ये फ्लैट शेडर ब्रश जो कि फ्लफियर भी है उसकी हेल्प से मैं आउटर we पे प्लेस करूँगी और साथ ही साथ में मैं ब्लेंड भी करूँगी। सो आप देख सकते हो इसने काफ़ी अच्छे से कलर को अच्छे से डिपॉजिट कर दिया है मेरे आउटर we पे भी और मेरी आई लिड पे भी हल्के से, और कहीं पे किसी भी तरह की हार्श लाइन नहीं है। काफ़ी अच्छे से इसने ब्लेंडिंग की है। मैं एक क्लीन ब्लेंडिंग ब्रश ले रही हूँ और इससे कलर्स को अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी ताकि कोई भी हार्श लाइन ना रहे। सो सारे कलर्स जो हैं वो अच्छे से ब्लेंड हो गए। नेक्स्ट मैं यहाँ पे ये फ्लैट शेडर ब्रश ले रही हूँ और मैं यहाँ पे कट क्रीज आई मेकअप करूँगी, तो इसकी हेल्प से मैं अपनी आई लिड पे कट क्रीज बनाऊँगी।
तो कंसीलर से कट क्रीज करने के बाद मैंने सेम फ्लैट ब्रश को क्लीन कर लिया था और यहाँ पे मैं ये फॉकलियर के ही लूज़ पिगमेंट यूज़ करूँगी, इसलिए मुझे ये वाला जो फ्लैट ब्रश है ये ज़्यादा कंफर्टेबल लग रहा है कि इससे लूज़ पिगमेंट जो है वो इजीली अप्लाई हो जाएंगे। तो सबसे पहले मैं इसको मेकअप सेटिंग स्प्रे से वेट कर लूँगी, उसके बाद ये लूज़ पिगमेंट अप्लाई कर लिए हैं। अब मैं अपने इसे कट क्रीज पे अप्लाई करूँगी और फर्स्ट टाइम ही मैं ट्राई कर रही हूँ। तो मैंने अपनी दोनों आईज़ पे लूज़ पिगमेंट लगा लिए हैं और अब मैं बस अपनी आउटर we पे थोड़ा सा ब्लैक आई शेडो अप्लाई करूँगी और साथ ही साथ मैं थोड़ा ब्लेंड करूँगी ताकि मेरा जो आई मेकअप है वो सीमलेसली ब्लेंडेबल लगे, कोई भी हार्श लाइंस ना दिखें। ये आई मेकअप जो है काफ़ी ज़्यादा मैसी लग रहा है, बट मैं अभी क्विकली अपना आई मेकअप और फेस मेकअप कंप्लीट करती हूँ, उसके बाद आप लोगों से मिलती हूँ। ऑलमोस्ट मेरा जो आई मेकअप है वो कंप्लीट है, बस काजल रह गया था तो मैं नीचे अपनी वाटर लाइन पे काजल अप्लाई कर लेती हूँ। मैं इस पेंसिल ब्रश की हेल्प से अपनी ब्राउ बोन और इनर कॉर्नर्स को हाईलाइट करूँगी। तो friends, this is my final look. मेरा आप आई मेकअप देख सकते हो जो कि मैंने इन ब्रशेस के कुछ ब्रशेस की हेल्प से मैंने क्रिएट किया। सो मैं आप लोगों को इन ब्रशेस के ऊपर रिव्यू देना चाहती थी और दिखाना चाहती थी कि ये ब्रशेस जो हैं वो कैसा वर्क करते हैं। मैंने सारे ब्रशेस तो यूज़ नहीं किए, बट कुछ कुछ ब्रशेस मैंने यूज़ किए आई मेकअप के लिए। बट ऑल ओवर मुझे अपना जो आई मेकअप है वो काफ़ी अच्छा लगा। बहुत ही बढ़िया क्वालिटी के ब्रशेस हैं। मतलब मैं ये बोलूँगी कि प्राइस में जो है ये चीपेस्ट है, मतलब 399 रुपीज़ में आपको ये ब्रशेस मिल जाते हैं और क्या चाहिए। और ऑलमोस्ट आपको जितने आई मेकअप के लिए जो जो ब्रशेस की ज़रूरत पड़ती है वो ब्रशेस आपको मिल जाते हैं इस सेट पे। तो ये चीज़ मुझे काफ़ी अच्छी लगी इन ब्रशेस की। और प्लस ये ना cheapest price के होने के साथ साथ ये अच्छा वर्क भी करते हैं, आपके आई शेडो को बहुत अच्छे से ब्लेंड कर देते हैं। तो आप देख सकते हो मैंने आपके सामने अपना आई मेकअप क्रिएट किया और मुझे ये आई मेकअप जो है वो बहुत ही अच्छा लगा, आप देख सकते हो। तो ऑल ओवर मुझे ये आई मेकअप अपना काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा। Bignners हैं और आई मेकअप ब्रशेस सर्च कर रहे हैं वो डेफिनेटली वो ये मेकअप ब्रशेस जो हैं ख़रीद सकते हैं। बिल्कुल भी वेस्ट ऑफ मनी नहीं है ये आई मेकअप ब्रशेस। और अगर आप लोग ख़रीदना चाहते हो तो मैं इनका परचेज़ लिंक आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूंगी। मैंने अमेज़ॉन से इनको परचेज़ किया था, तो आप चेक कर सकते हो। 399 रुपीज़ में मैंने ख़रीदा था। एग्जैक्टली मुझे प्राइस नहीं पता है कि एग्जैक्टली इनकी MRP जो थी वो कितनी है, बट उस टाइम पे मुझे ये 399 रुपीज़ में मिला था। प्राइस ऊपर नीचे हो सकता है, उसकी मैं गारंटी नहीं ले सकती, बट मैं आपको ना हाईली रिकमेंड करूँगी कि आप ये एक बार ब्रश जो है ये आप लोग ट्राई ज़रूर कीजिए। ये स्टार मेकर्स के ये ब्रशेज़ हैं। सो ये था मेरा ऑल ओवर review इन ब्रशेज़ को लेके, और I hope आप लोगों को मेरा ये आई मेकअप लुक भी पसंद आया होगा जो कि मैंने इन ब्रशेज़ की हेल्प से क्रिएट किया था। सो अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो और आप लोगों के लिए हेल्पफुल रहा हो तो प्लीज़ इसको लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। और अगर आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है अभी तक तो मेक श्योर आप लोग मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा बेल बटन के साथ। So I will see you in my next video. Till then bye bye, take care.